हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND versus IRE Dream11 prediction. यानी इंडिया का आयरलैंड से मैच होने वाला है। इंडिया अपना वर्ल्ड कप का कैंपेन स्टार्ट कर रही है। उम्मीद करेंगे भारत ये मैच में जीते, तो जल्दी से इंडिया के लिए लाइक कर दीजिए, क्योंकि उम्मीद करेंगे इंडिया इस मैच में जीते और अपना वर्ल्ड कप कैंपेन विन के साथ शुरुआत करें। इंटरेस्टिंग बातें करेंगे दोस्तों, इस मैच में बहुत बढ़िया चीजें होने वाली है। और पिच की न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक मैच यहां हुआ है उसमें सौ रन भी नहीं बने। तो जो फाइनल पिच रिपोर्ट है आपको टेलीग्राम में मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, जहां पे मैं आपको बताता हूं दोस्तों बल्लेबाजी क्रम, ऑडियोज, गेम चेंजर्स। तो जरूर टेलीग्राम में आ जाए, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में। यूट्यूब पे अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, भाई क्या कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब करोगे तभी तो मेरी वीडियो अपडेट्स आएंगी आपको। और लाइक भी करना वीडियो भूलना नहीं है। जैसे आप वीडियो नीचे देख रहे हो सब्सक्राइब बटन मिलेगा, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो रेगुलरली मेरी वीडियोस पाएंगे। नसाउ काउंटी क्रिकेट स्टेडियम में मैच होने वाला है दोस्तों। यहाँ पे न्यूयॉर्क सिटी का स्टेडियम आप देख रहे हो, नया स्टेडियम है। जिस टाइम पे यहाँ पे आप देख रहे हो ड्रॉप इन पिच लग रही थी, ड्रॉप इन पिच लग रही थी मतलब ये पिच जो है एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया में बनी है, यहाँ पे यूएसए में आके लगाई गई है। ड्रॉप इन का मतलब ही ये है जो नेचुरल नहीं है पिच, बाहर से लाई गई है। अब ड्रॉप इन पिच पे आपको हमेशा कुछ मिस्ट्री देखने को मिलती है, वही यहाँ पे हुआ। भाई पिछले मैच में बल्लेबाजों के लिए गेम ही नहीं थी, श्रीलंका को पेसर से खेला ही नहीं जा रहा था। और यही आप आज भी उम्मीद कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि एक नई विकेट है, मिस्ट्री रहेगी। ऑफिशियल रिपोर्ट बड़ा जरूरी होगा। टेलीग्राम पे जो बताऊंगा, हो सकता है इस मैच में बॉलिंग गलोर जाना पड़े, क्या पता है इस मैच में रोहित कोहली जैसे प्लेयर को भी ड्रॉप करना पड़े। Of course India main team रहेगी, विजेता के चांसेस ज्यादा हैं। क्या हम बुमराह को कैप्टन करेंगे, कोहली को नहीं, पिच ये डिसाइड करेगी, ठीक है। अगर दोस्तों आप देखोगे यहाँ इंडिया बांग्लादेश का मैच हुआ था जो वार्म अप मैच था, इंडिया ने तो स्कोरिंग कर दी थी, बांग्लादेश से स्कोरिंग नहीं हुई थी। और मैच नंबर फोर जो वर्ल्ड कप का पहला मैच यहाँ पे खेला गया, क्योंकि यहाँ पे पहले तीन मैच नहीं हुए थे, वो कहीं और हुए थे दोस्तों। ये पहला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच था, क्योंकि ये तो वार्म अप मैच था, लेकिन ये है अंतर्राष्ट्रीय मैच जिसमें श्रीलंका का केवल 77 आया, साउथ अफ्रीका ने 80 तो मार दिए, लेकिन 16 ओवर लग गए और चार विकेट भी खो दी। 14 में 9 विकेट फास्ट, चार स्पिन, एक रनआउट। यहाँ इजीली कह सकते हो कि पेसर्स ने काफी काम किया था। मैच यदि आपने नहीं देखा तो आपको शायद नहीं पता लगेगा कितना यहाँ पे मुश्किल आ रही थी फास्ट बॉलर्स को खेलने में, बैटर्स को, ठीक है। तो फास्ट बॉलर्स का गेम बना था। 28 में 17 फास्ट, 8 स्पिन, एक रनआउट, दो अदर्स हैं। दो अदर्स जो है वो यहाँ पे आपको पता है वार्म अप पे रिटायर्ड आउट हो जाते हैं प्लेयर। ऋषभ पंत ने 50 मारी थी और रिटायर्ड आउट हो गए थे, खुद को यानी कि विकेट घोषित कर दी थी। ये होता है अक्सर वार्म अप में। हेड टू हेड में इंडिया के लिए अच्छी न्यूज है, सात के सात में जीते हैं आयरलैंड के सामने। आयरलैंड ने कभी इंडिया को नहीं हराया, इनफैक्ट एक दो क्लोज मैचेस भी हुए हैं। अब देखो दोस्तों, वो जो दो क्लोज मैचेस भी थे उसमें भी इंडिया ही जीता है। यहाँ पे इंडिया ने 185 किया, आयरलैंड ने एक सौ बावन, संजू सैमसन के 40 आए, शिवम दुबे 22 not out, यशस्वी 18, जसप्रीत बुमराह दो विकेट, अर्शदीप सिंह एक विकेट। भाई ये एंडी बलबर्नी ने ना इंडिया को दो हाफ सेंचुरीज मारी है, जिसमें से एक में 72 था। मार्क अडैर तेईस और एक विकेट, बैरी मकार्थी दो विकेट, क्रेग यंग एक विकेट, बेन व्हाइट एक विकेट। उससे पिछला मैच जो था वो बारिश के चलते मैच छोटा हो गया था, इंडिया डीएलएस मेथड से दो रन से जीत गया था, ठीक है, ये दो रन से जीता था। एक्चुअली इंडिया की बैटिंग ही पूरी नहीं हुई थी, बारिश आ गई थी मैच में। स्कोरिंग में बैरी मकार्थी ने 50 जरूर मारी थी, बाकी बुमराह को दो विकेट मिले थे, कैम्फर 39, क्रेग यंग दो विकेट, क्रेग यंग की ही दो विकेट थी, उसके बाद बारिश आ गई थी मैच में, तो वहां पे भारत दो रन से घोषित किया गया था। बारिश के बाद जीत उनको मिली थी डकवर्थ लुईस टर्न मेथड से, ठीक है। अब ये जो सात मैचेस हैं इसमें आप छह मैचेस देख रहे हो एंडी बलबर्नी ने खेले और दो हाफ सेंचुरीज लगाई हैं। किंग कोहली तो आयरलैंड के सामने हर बार इंडिया रेस्ट ही कर देती थी, तो उनके मैचेस आपको मिलेंगे ही नहीं आयरलैंड के सामने। तो भाई एंडी बलबर्नी छह मैच एक सौ छप्पन, छब्बीस की एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी। रोहित तीन मैच वन फोर्टी नाइन, दो हाफ सेंचुरी आयरलैंड के सामने। टेक्टर साहब चार मैच एक सौ उन्नीस, एक हाफ सेंचुरी है। तीन मैच में एक सौ अठारह संजू सैमसन, एक हाफ सेंचुरी, एवरेज बहुत अच्छा है। हार्दिक सिर्फ एक बार आयरलैंड के आगे आउट हुए हैं, इसलिए चार मैच में रन तो पचहत्तर है, लेकिन एवरेज भी पचहत्तर है। बाकी स्कोरिंग देखोगे सबकी डिसेंट है यार। यहाँ मार्क अडैर ने with the bat and ball contribute किया है, बैरी मकार्थी ने पचास लगा दिए थे लास्ट टाइम, जिस वजह से इनका भी एवरेज अच्छा है। नॉर्मली वो फास्ट बॉलर हैं जो कि थोड़े बहुत बैट घुमाते हैं। बॉलिंग में इंडिया के कुलचा स्पिनर्स यानी कुलदीप और चहल दोनों ने विकेट निकाली है। दो मैच में सात कुलदीप, तीन मैच में सात विकेट चहल। तो इंडिया के स्पिनर्स ने आयरलैंड को तंग किया है। क्रेग यंग चार में सात, ये आयरलैंड के सबसे कामयाब तेज गेंदबाज रहे हैं इंडिया के सामने। बुमराह तीन में छह, मार्क अडैर चार में चार, जिन्होंने थोड़ा बल्ले से भी कंट्रीब्यूट किया। जॉश लिटल चार में तीन, मकार्थी दो में दो, बल्ले से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अर्शदीप दो में दो, हार्दिक चार में दो और बेन वाइट जो आयरलैंड के स्पिनर हैं दो में एक विकेट। ये हेड टू हेड का ओवरऑल डेटा दोस्तों आपने देख लिया, जिसमें आपको देखने को मिल गया क्या हुआ है हेड टू हेड में सेवन जीरो से जहां इंडिया आगे है। अब दोस्तों यहां पर रोहित शर्मा साहब का फॉर्म तो उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि आपको पता है वार्म अप में भी नहीं चले। यहां पर एक जो नॉक आया था लास्ट मैच में मुंबई इंडियंस से खेलते हुए, वहां पे जरूर बढ़िया खेले थे, उसके अलावा उतना अच्छा फॉर्म नहीं था। और एक इनका शतक भी आया था जो लूजिंग कॉज में था मुंबई के लिए। तो एवरेज ही फॉर्म है, बेस्ट नहीं है, लेकिन आयरलैंड के सामने तीन मैच में दो हाफ सेंचुरी है। अब ग्राउंड में अगर मुश्किल है जो पेसर्स को आपको दिखी है हेल्प, वो रोहित को तंग कर सकती है। Having said that, India versus Ireland में आप इंडिया को प्रेफरेंस दोगे। संजू सैमसन का फॉर्म डिसेंट रहा था आईपीएल में, पिछले लेग में एकदम लास्ट में थोड़ा सा फीके साबित हुए थे। स्टार्टिंग इनकी आईपीएल की बहुत अच्छी थी। पंत ने बढ़िया खेला था IPL, even warm up match में पचास मारा है, फॉर्म भी अच्छा है। विराट कोहली तो बेस्ट खेले थे आईपीएल में, बहुत अच्छी बल्लेबाजी आई थी और काफी कंट्रीब्यूट भी किया था। और थोड़ी सी न्यूज है कि शायद विराट को ओपनिंग भी करवा दे इस बार इंडिया की टीम। सूर्य का भी फॉर्म ठीक ठाक था, जायसवाल का भी ओकेश था, ना बहुत बढ़िया ना बहुत खराब।
दुबे साहब की स्टार्ट अच्छी थी आईपीएल की, लास्ट स्टेज में थोड़ी सी तंग आए थे। हार्दिक का आईपीएल फॉर्म अच्छा नहीं था, लेकिन वार्म अप में बढ़िया खेले। जडेजा का फॉर्म ठीक था, अक्षर का बहुत बढ़िया था, बुमराह का बहुत बढ़िया था, अर्शदीप का ओके ओके था, लेकिन हर मैच ऑलमोस्ट विकेट निकाले थे। सिराज ने भी एंडिंग स्टेज में अच्छी बॉलिंग करनी स्टार्ट कर दी थी आईपीएल के, जब आरसीबी का एक आया था ना छह सात मैच लगातार जीते थे, उस टाइम सिराज ने भी फॉर्म पकड़ी थी। बाकी कुलदीप का भी ठीक था, यूजी चहल की स्टार्ट अच्छी थी आईपीएल की, एंडिंग फेज में थोड़ी फॉर्म बिगड़ी थी। ये सब प्लेयर्स की हमने बात कर ली रिसेंट में जो आईपीएल इंडिया खेल के आई है उसमें किसने कैसा फॉर्म पकड़ा है, ताकि आज हम अपनी टीम बनाते हुए फॉर्म प्लेयर्स को ज्यादा सिलेक्ट करें। अब दोस्तों आप देख रहे हो यहाँ पे इंडिया की प्रोबेबल इलेवन में रोहित और जायसवाल को मैंने ओपनिंग पे रखा है, right hand left hand pair, लेकिन हो सकता है कि किंग कोहली को भी ओपनिंग करवा दी जाए, वो भी आप ध्यान रखना। चार पे आपको मिलेंगे सूर्य, देन पंत, हार्दिक पांड्या, जडेजा, कुलदीप, जसप्रीत बुमराह, सिराज और अर्शदीप। क्योंकि यहाँ पे ग्राउंड पे पेस चली है, मैंने एक एक्स्ट्रा पेसर इन सिराज टीम में रखे हैं। टीम चाहे यहाँ शिवम दुबे को भी खिला सकती है, अक्षर पटेल को भी खिला सकती है, एक बल्लेबाजी डेप्थ भी आ जाएगी उससे। बट क्योंकि पिछले मैच में पेसर्स को सपोर्ट मिला श्रीलंका के लिए, शनाका मैथ्यूज ने भी अच्छे ओवर डाले, साउथ अफ्रीका तो केवल केशव महाराज के साथ गया और उसमें हमने देखा पेसर्स ने नोटिया ने कितनी विकेटें निकाली, ठीक है, इवन बार्टमैन ने विकेट निकाली अपनी पहली ही गेंद पे डेब्यू की, ठीक है, इंटरनेशनल डेब्यू थी उनकी। तो यहाँ आप देख रहे हो हर चीज पेसर्स को सपोर्ट हुआ, इसीलिए सिराज को मैंने एंट्री दिया अपनी टीम में। अब आप दोस्तों देख रहे हो इंडिया के फुल स्टैट्स इन्फो। भाई इंडिया ऐसी टीम है जिसमें हर बैटर की अच्छी एवरेज है। लीस्ट एवरेज जो देखने को मिल रही है वो संजू सैमसन की है 29, और राउंडर्स में तो चलो 26 22 नॉट बैड, क्योंकि जडेजा अक्सर बॉलिंग भी करते हैं। सो ये तो भाई आप मान के चलो कि इंडिया की टीम में सभी बैटर धक्कड़ है, आप टॉप ऑर्डर को प्रेफर करोगे आयरलैंड के सामने, स्पेशली अगर चेजिंग है तो इंडिया की, ठीक है। देन दोस्तों बॉलिंग में चहल 305 में तीन सौ चौवन विकेटें, बुमराह 225 में 280, कुलदीप 156 में 190। इंडिया सुपरस्टार स्टडी टीम है। क्वालिफायर तो आराम से जीतने चाहिए। नॉकआउट में जब बड़ी टीम्स के सामने इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया जैसी मैचेस होंगे तब भाई मजेदार काम करना होगा इंडिया को, क्योंकि वहीं पे इंडिया पिछले कुछ सालों में चूक रही है। लास्ट टाइम सेमीफाइनल हार गई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, ओडीआई वर्ल्ड कप का आपको फाइनल याद है, हार गई थी इंडिया। तो नॉकआउट में काम करना है इंडिया को। अब आयरलैंड की बात, जो कि एक अच्छी टीम है, मेरे को काफी पसंद है, ऑफकोर्स इंडिया से ज्यादा पसंद नहीं है, बट मुझे पसंद क्यों है क्योंकि एक फाइटिंग टीम है और हमेशा दमखम लगाती है अपना, और यूरोपियन क्वालिफायर से क्वालिफाई होके आए हैं, which is a good sign, क्योंकि यहाँ पे स्कॉटलैंड जैसी, नीदरलैंड जैसी टीम यूरोप से आई हैं जो कि काफी अच्छी हैं। Lorcan Tucker man in form है, इनके विकेट कीपर बहुत अच्छी फॉर्म में है, पचपन चालीस तिहत्तर इक्यावन अड़तालीस, ये इनके मैन इन फॉर्म है, ठीक है, तो ध्यान रखना मैन इन फॉर्म, और बहुत अच्छे विकेट कीपर भी हैं। नील रॉक का खेलने के चांस कम है क्योंकि यहाँ पे लॉर्कन टकर ही खेलेंगे एज विकेट कीपर। स्टर्लिंग का डिसेंट फॉर्म है, दो थर्टीज आए हैं, उससे पहले दो अच्छे नॉक्स आए थे लेकिन कुछ मैच पहले। एंडी बलबर्नी का ठीक फॉर्म है, छप्पन पैंतीस आया।
हैरी टेक्टर, भाई इनके पिछले तीन मैच में स्कोरिंग नहीं आई हैरी टेक्टर की, वन थ्री जीरो ऐसे आया, बट उससे पहले तीन लगातार थर्टीज आया था और ये मोस्ट टैलेंटेड प्लेयर हैं। मैं आपको बता दूं, मैं इनसे बात भी कर चुका हूं, काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है, मोस्ट टैलेंटेड प्लेयर है। इनफैक्ट मैंने आयरलैंड टीम का एक इंटरव्यू का वीडियो भी डाला है अपना, जिसमें मेरी कुछ खिलाड़ियों से बात हुई है, जैसे मार्क अडायर उसमें थे, कर्टिस कैम्फर थे। मैं वीडियो का लिंक शेयर कर दूंगा या फिर आपको पिन कमेंट में दे दूंगा, या आप सर्च भी कर सकते हो how I met Ireland cricket team, तो वहां पे आपको दिखेगी वीडियो, ठीक है, यूट्यूब पे। तो अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे गैरेट डेलानी एक लेग स्पिनर है जो कि बैट से भी काम आ जाते हैं, नॉट बैड ऑप्शन, एक डिफरेंशियल का काम कर सकते हैं क्योंकि ये टैलेंटेड खिलाड़ी हैं जो इंग्लिश टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी खेले हैं। मार्क अडायर अपनी पेस के लिए जाने जाते हैं और बल्लेबाजी भी थोड़ी बहुत करते हैं। Curtis Campher good quality allrounder है, साउथ अफ्रीका के लिए अंडर नाइनटीन क्रिकेट भी खेले थे। Josh Little one of the best left arm fast bowlers है आयरलैंड के। बैरी मकार्थी थोड़ा बल्ले से भी काम कर जाते हैं। क्रेग यंग अच्छे बॉलर है, ग्राम हुमा आए हैं, ये भी साउथ अफ्रीका के लिए खेल चुके हैं नीचले लेवल पे, अंडर सिक्सटीन अंडर नाइनटीन लेवल पे। बेन वाइट इनके स्पिन बॉलर हैं जिनकी एक और यहाँ पे बाकी मैचेस में ज्यादातर जीरो विकेट्स आ रही हैं, हालांकि प्लेयर ठीक है। अगर आप नोटिस करोगे, मैंने ऑलमोस्ट सबका फॉर्म बता दिया। मेरे हिसाब से भाई टीम बढ़िया है। अगर डॉकरेल की बात करूं, बॉलिंग ज्यादा नहीं कर रहे, एक हाफ सेंचुरी आई है, बट कुछ ऐसी आपको यहाँ पे टीम दिख सकती है। Balbirnie, Stirling, Lorcan Tucker, Tector, Curtis Campher, Dockrell, Gareth Delany, almost confirm यही टीम है। Then Mark Adair, McCarthy, Little और बेन वाइट। अब यहाँ एक चीज टीम कर सकती है कि यार मकार्थी को अगर आप बिठा लो तो आप पास फिर क्रेग यंग आ सकते हैं, या फिर अगर आपको ऑल पेस जाना है तो बेन वाइट की जगह क्रेग यंग, क्योंकि लास्ट टाइम आपने देखा था यहाँ पे स्पिन से ज्यादा पेस का काम बना था। ऐसा नहीं है स्पिन के लिए हेल्प नहीं है, लेकिन पेस बहुत बेहतर करी थी लास्ट मैच में। अब फुल स्टैट्स देख लो, स्टर्लिंग और बेलबर्नी ओपनर्स दोनों एक्सपीरियंस है, दोनों का पच्चीस का एवरेज है। अब स्टर्लिंग बॉलिंग करते नहीं है, जो इनकी सतहत्तर विकेटें हैं तीन सौ बावन मैचेस में, डोमेस्टिक मैचेस की इंक्लूडेड विकेटें हैं, और ये सारा टी ट्वेंटी करियर है, इंटरनेशनल प्लस डोमेस्टिक। सबका आप देखोगे तो इन्हीं का बेस्ट एवरेज मिलेगा ओपनर्स का, बट मैं टेक्टर को भी और टक्कर को भी, जो लॉर्कन टकर है, काफी हाईली टैलेंटेड मानता हूँ। लॉर्कन टकर वो खिलाड़ी है जो लास्ट वर्ल्ड कप में, जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम जिसमें स्टार्क, हेजलवुड, पैट कमिंस थे, उनको भी हाफ सेंचुरी मारे थे। तो लॉर्कन टकर अच्छे खिलाड़ी हैं इनके। जॉश लिटल एक सौ चौबीस में एक सौ उनचास विकेटें, यंग सौ में एक सौ उनतीस, इनकी फास्ट बॉलिंग अच्छी है, कम मत समझना, ठीक है। अब हम आ गए इनके क्वालिफाइंग स्टैट्स पे। भाई ये बड़े जरूरी हैं। इंडिया को सब जानते हैं, इंडिया एक डायरेक्ट क्वालिफिकेशन थी बिकॉज एक चैंपियन टीम है, लेकिन आयरलैंड को मुश्किल आई, फेस ऑफ किया बड़ी टीमों से तो इस लेवल पे आई है। और भाई क्वालिफायर्स में लॉर्कन टकर ही इनके टॉप बैटर बने थे, पांच मैच एक सौ अट्ठाईस किए थे, एक हाफ सेंचुरी और चौंसठ का एवरेज था, मतलब सिर्फ दो बार आउट हुए टूर्नामेंट में। स्टर्लिंग ने बढ़िया किया, पांच मैच एक सौ बाईस, एंडी बेलबर्नी है। इवन कर्टिस कैम्फर की दो ही बल्लेबाज बल्लेबाजी आई, बट स्कोरिंग अच्छी करी। सेम मार्क अटायर कंट्रीब्यूट किया विद द बैट, बाकी टेक्टर ने साठ रन किए थे, ठीक है। अगर मैं बॉलिंग पे आऊं, मार्क अडेयर ने ही पांच मैच बारह विकेट, मकार्थी पांच मैच नौ, बेन वाइट पांच मैच नौ, लिटल पांच मैच छह, कर्टिस कैम्फर पांच मैच चार विकेट, डॉकरेल ने पांच मैच में एक विकेट। डेलानी का नाम यहाँ ज्यादा नहीं दिख रहा, बट डेलानी भी एक बहुत अच्छे प्लेयर है जो लेग स्पिन करते हैं, विद द बैट भी काफी इंपॉर्टेंट है और डेलानी काफी अच्छी गूगली भी डेवलप कर चुके हैं अब, तो ये चीज देख के चलना। अब मैचअप फटाफट देखेंगे। रोहित शर्मा ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है इन प्लेयर्स के आगे। यशस्वी जायसवाल क्रेग यंग के आगे थोड़ी दिक्कत रखते हैं, तीन बॉल खेली है, रन तो है नहीं और दो बार आउट हुए हैं। तो अगर क्रेग यंग खेलते हैं, जायसवाल को तंग कर रहे हैं और दो बार आउट किया है। विराट कोहली का भी कोई दिक्कत खास नहीं आ रही है इन प्लेयर्स के आगे। सूर्य कुमार यादव एक बार जॉश लिटल पे आउट हुए और क्रेग यंग की एक गेंद लगी उसी पे आउट हो बैठे थे। तो ये क्रेग यंग जो है ना थोड़ा सा तंग कर रहे हैं इंडिया की टीम को, यंग कर रहे हैं तंग, ठीक है, ध्यान रखना। हार्दिक लिटल के आगे आउट हुए हैं, शिवम दुबे का नॉर्मल, संजू सैमसन लिटल पे एक बार, मार्क अडेयर पे एक बार, बेन वाइट पे एक बार। जिन जिन के मैचअप्स अवेलेबल थे वो मैंने आपको जरूर बता दिए हैं। अब अगर आप पॉल स्टर्लिंग देखो, ये बुमराह की एक गेंद लगी उसी पे आउट हो गए थे, हार्दिक पांड्या पे भी एक बार आउट हुए हैं, ठीक है, ये चीज देख के चलना। एंडी बेलबर्नी यूजी चहल से परेशान है, चार गेंद दो रन दो बार आउट, बुमराह पे एक बार, अर्शदीप सिंह पे एक बार। अच्छा जी ठीक है, इनको दिक्कत आ रही है स्टार्ट में, अर्शदीप और बुमराह दोनों बॉलिंग करेंगे। लॉर्कन टकर बुमराह की तीन गेंद खेली उसी पे आउट, यूजी चहल पे भी आउट। चहल और बुमराह का नाम काफी आया है, ठीक है। हैरी टेक्टर का नॉर्मल है, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं दिख रही इस करंट क्रॉप ऑफ बॉलर्स के आगे। देन दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे कर्टिस कैम्फर जो कि अर्शदीप सिंह के आगे आउट हुए हैं। देन जॉर्ज डॉकरेल है जो कुलदीप यादव के आगे आउट हुए हैं, जसप्रीत बुमराह के आगे भी आउट हुए हैं और गैरेट डेलानी जो हार्दिक पांड्या के आगे नॉर्मल है। तो यही मैचअप्स है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसी के आधार पे आपको टीम्स में फोकस करना है, ठीक है। अब यहां मैं दोस्तों बढ़ूंगा एक बार फटाफट से ना वार्म अप स्टैट्स पे। इंडिया का जो वार्म अप मैच हुआ था, इंडिया ने बांग्लादेश को इसी ग्राउंड न्यूयॉर्क पे हराया था। ऋषभ पंत ने 53 मारे थे, रिटायर्ड आउट हुए थे, तो एक तरह से नॉट आउट ही मान लो। हार्दिक पांड्या 40 not out, Surya 31, Rohit Sharma 23, बेहतरीन इंडिया की बल्लेबाजी थी। बॉलिंग में तीन ओवर में दो विकेट अर्शदीप, शिवम दुबे को भी, अक्षर को दो ओवर में एक विकेट, जसप्रीत को दो ओवर बारह रन देके एक विकेट, सिराज तीन ओवर सत्रह रन देके एक विकेट, हार्दिक को एक विकेट, जडेजा कुलदीप इकोनॉमिकल रहे लेकिन विकेट नहीं मिली। तो ये हमने दोस्तों भारत के देख लिए वार्म अप स्टैट्स। तो भाई एक आयरलैंड का भी मैच हुआ, उसको भी देखेंगे। आयरलैंड के मैच में कर्टिस कैम्फर ने 26 मारे, स्टर्लिंग 21, डॉकरेल 17, बेलबर्नी 16, हैरी टेक्टर 13, लॉर्कन टकर 11। तो बल्ले से ज्यादा काम नहीं बना था, लेकिन गेंदबाजी सही थी क्योंकि भाई बैरी मकार्थी को भी दो विकेट मिल गए, लिटल को दो विकेट मिल गए, कैम्फर के भाई रन्स भी थे 26, एक विकेट भी, क्रेग यंग एक विकेट, बेन वाइट एक विकेट, मार्क अडायर एक विकेट। ये कहानी रही थी। डेलानी के दो ओवर आए थे, रन नौ ही दिए, विकेट नहीं मिला, जबकि डेलानी ने चार ही रन किए थे। तो सारा हमने कुछ डेटा देखा, फटाफट अपनी टीम करने चलेंगे। दोस्तों हो सकता है आपको लगे यार मैचअप्स में चहल और कुलदीप का नाम कम था, जबकि हेड टू हेड में टॉप विकेट टेकर है। उसका कारण ये है कि 2018-19 में दोस्तों पांच से छह साल पहले भारत का मैच जब हुआ था आयरलैंड से, तब दोनों ने विकेटें निकाली थी भर के। और आपको बता दूं उस टाइम आयरलैंड के batters Gary Wilson, Stuart Poynter, even Stuart Thompson, Kevin O'Brien, ये सब थे। तो जिस रीजन से मैचअप्स में नाम कम है, लेकिन हेड टू हेड में टॉप विकेट्स पे वो हैं।
अगर दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पे हमारी टीम की, विकेट कीपिंग सेक्शन में ऋषभ पंत को रख रहा हूं, जो कि भारत से विकेट कीपिंग भी करेंगे और बहुत एलिगेंट लेफ्ट हैंडर हैं। हमने ये वार्म अप मैच में देखा, काफी अच्छी फॉर्म में भी थे, पचास मारी थी इन्होंने। सैमसन भैया मुझे नहीं लगता अभी खेलेंगे, टीम चाहे तो मौका दे सकती है बट चांसेस कम लग रहे हैं। ऑफकोर्स हाईली टैलेंटेड प्लेयर है, आयरलैंड के सामने रिकॉर्ड भी ठीक है, बट अगेन खेलने पे थोड़ी सी मुझे कम चांसेस ही दिख रहे हैं। Lorcan Tucker man in form है, ग्लव वर्क भी करेंगे, बल्ले से भी काफी अच्छा खेल रहे हैं, लेकिन क्योंकि ये ग्राउंड पे लास्ट टाइम रन कम बने तो मैं पेसर्स को थोड़ा सा ज्यादा प्रेफरेंस दूंगा। अगर मेरे को मन किया तो लॉर्कन टकर को रख सकता हूं, क्योंकि पता लगे ये दो कैच पर कर जाए, फॉर्म तो बल्ले से अच्छा है ही, पंद्रह बीस भी रन कर जाए तो एक डिसेंट पॉइंट हो जाते हैं। तो ये भी एक ऑप्शन रहेंगे और अच्छे ऑप्शन है। सिलेक्शन के आधार पे तो मैं कहूंगा कि एक अच्छे ही प्लेयर रहेंगे, क्योंकि पैंतीस परसेंट के हिसाब से he is a much better choice, मतलब कि पैंतीस परसेंट नहीं डिजर्व करते, पचास से साठ करते हैं, इतने अच्छे प्लेयर हैं। नील रॉक नहीं खेलेंगे, खेलते भी हैं तो मैं नहीं ध्यान दूंगा, रिकॉर्ड भी खास नहीं है। बल्ले से विराट कोहली को रखा हूं, डेफिनेटली रखूंगा टीम में। रोहित शर्मा को रखा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। यशस्वी जायसवाल को रखा हूं, यानी भारत के टॉप थ्री मैंने कोशिश करी है टीम में रखने की। यदि इंडिया बैट फर्स्ट करेगा मैं सूर्य कुमार यादव को भी पक्का रखूंगा। यदि इंडिया चेस करेगा हो सकता है मैं सूर्य पे रिस्क ले जाऊं ड्रॉप करके, ये देखना पड़ेगा, सिचुएशनल रहेगा। देन दोस्तों यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग है जो कि आयरलैंड के ओपनर है। अगेन मैं बुमराह को बैक करूंगा तो मैं यहाँ पे स्टर्लिंग को ट्राई नहीं कर रहा। बेलबर्नी जिनका फॉर्म अच्छा है, जो इंडिया के सामने हाफ सेंचुरीज भी है, उनको भी मैं ट्राई नहीं कर रहा। टेक्टर एक ऐसे प्लेयर है जो टेक्निकली साउंड है, बहुत बढ़िया प्लेयर हैं। इनके भाई टिम टेक्टर भी क्रिकेट ही खेलते हैं, इनफैक्ट इनके फादर साहब भी क्रिकेट ही खेलते थे, तो एक क्रिकेटिंग बैकग्राउंड रखते हैं। मैं कहूंगा सबसे टेक्निकल प्लेयर हैं, सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करने वाले प्लेयर हैं। जब मेरी आयरलैंड की टीम से बात हुई थी, जो मैंने आपको बताया कि हो चुकी है, उस टाइम पे यही मुझे बताया गया था कि टेक्टर सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं। इनफैक्ट अगर आप ये खुद देखना चाहें, वो वीडियो में आपको मैंने क्वेश्चन पूछा दिखेगा कौन सा प्लेयर प्रैक्टिस करता है, तो टेक्टर ही सबने नाम लिया था। ठीक है, बहुत प्रैक्टिस करते हैं, अच्छे प्लेयर है। डॉकरेल एक टाइम पे इनके मेन स्पिनर हुआ करते थे, दो हज़ार सात वर्ल्ड कप की बात करूं जब आयरलैंड ने पाकिस्तान को पहली बार हराया था नियाल ओब्राइन के कारण, जो केविन ओब्राइन के भाई थे। लेकिन दोस्तों उस टाइम के बाद जो ये एट डाउन के प्लेयर थे अब फोर डाउन के प्लेयर बन गए। बॉलिंग से इनको कम रोल मिलता है, बल्ले से ज्यादा। शुभमन गिल इंडिया के बेंच पे रहेंगे, वार्म अप वाले मैच में भी नहीं थे क्योंकि ये रिजर्व में शामिल है, रिंकू रिजर्व में है, रॉस अडायर के भी खेलने के कम ही चांस हैं। बल्लेबाजी में दोस्तों ऑलराउंडर में अब हम आगे, इनफैक्ट बल्लेबाजी में चॉइसेस हमने कर ली है। ऑलराउंडर में जडेजा, हार्दिक, मार्क अडायर, ये तीनों को मैं रखूंगा। Jadeja left arm spin and बल्लेबाजी, देन हार्दिक कुछ मीडियम पेस कुछ बल्लेबाजी, and definitely Mark Adair Ireland के one of the best bowlers है। क्वालिफायर्स में टॉप विकेट टेक करते हैं, रन भी लगा लेते हैं फाइव से सिक्स डाउन आके। अक्षर पटेल यदि खेलेंगे not bad option. अक्षर, शिवम दुबे जो भी खेलते हैं ना, इंडिया के जो प्लेयर्स हैं ज्यादा चांस रखते हैं विन करने की, तो पॉइंट्स के भी ज्यादा चांस रखते हैं, ध्यान रखना, India is favourite to win. अब ये डिलानी, ये डिलानी और कैम्फर भाई, ये दोनों का सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन ये दोनों ही काफी अच्छे खिलाड़ी हैं। और दोनों की खास बात क्या है, दोनों बैट प्लस बॉल से कंट्रीब्यूट दोनों जगह से कर सकते हैं। कैम्फर कुछ मीडियम पेस डालते हैं, इस ग्राउंड पे मीडियम पेस चल रही है इसलिए इनको ज्यादा प्रेफरेंस दे रहा हूं।
और बल्ले से भी कम आते हैं। साउथ अफ्रीका के लिए अंडर 19 भी खेल चुके हैं। गेरेट डेलानी लेग स्पिनर हैं जो कि बल्ले से हार्ड हिट के लिए जाने जाते हैं, फाइव डाउन पे करीब आएंगे, फिनिशर हैं टीम के और लेग स्पिन डालते हैं। मैं बॉलिंग पे आ गया हूं। बुमराह मस्ट है आपके लिए, भारत का चांस ज्यादा है जीतने का। कुलदीप यादव मस्ट है आपके लिए और अर्शदीप भी मस्ट है। यदि सिराज खेलते हैं मैं उनको भी रखूंगा, देख के चलना। फिलहाल दोस्तों मैंने ये तीन बॉलर रखने हैं, पहले आपको बता दिया। चहल के खेलने के चांसेस कम है, but amazing leg spinner. Josh Little left arm fast करते हैं, आयरलैंड के बेस्ट बॉलर हैं। बुमराह साहब तो इंडिया के बेस्ट बॉलर है ही। कुलदीप जैसी मिस्ट्री स्पिन आयरलैंड को उतनी आदत नहीं है खेलने की, इसलिए मैंने रखा है। अच्छे चाइना मैन गेंदबाज है। और अर्शदीप सिंह हमारे लेफ्ट आर्म फास्ट रहेंगे। क्रेग यंग जिन्होंने इंडिया को किए तंग, मैचअप्स में आपने मेरे साथ देखा, जायसवाल को तीन गेंद डाली है, दो बार आउट किया है और तंग करते हैं इंडियन प्लेयर्स को। बैरी मकार्थी जो लास्ट टाइम इंडिया को 50 मारे थे विद द बैट, और ये काफी एक्सपीरियंस प्लेयर है। ये इंग्लिश टी ट्वेंटी में नॉर्थहैम्पटनशायर से खेलते थे, नॉर्थहैम्पटनशायर से पांच से छह साल पहले भी खेल चुके हैं, मतलब कि एक्सपीरियंस्ड प्लेयर हैं, ध्यान रखना। आवेश खान रिजर्व्स में शामिल है, खलील रिजर्व्स में है, ग्राम हुमे साउथ अफ्रीका के लिए भी अंडर 19 खेल चुके हैं, फास्ट बॉलर है, बेन वाइट स्पिन बॉलर। लेकिन मैं दोस्तों यहाँ पे सीधा अर्शदीप के साथ गया हूं, ये बनती है मेरी टीम। हो सकता है मैं इस ग्राउंड पे जॉश लिटल को लेना चाहूं, स्पेशली अगर यहाँ पहले बॉलिंग आए आयरलैंड की। इसका रीजन यह है कि पेस बॉलर्स यहाँ पे चले हैं और उसी पेस बॉलर्स की यहाँ पे चॉइस देखते हुए जितना बढ़िया वो खेल रहे हैं, मैंने कैप्टनसी बुमराह को दी है और वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस बहुत है। विराट कोहली हैं, ऋषभ पंत भारत के विकेट कीपर और कुलदीप यादव हैं। अब अगर ऐसा होगी इंडिया चेस कर रही है, हो सकता है इंडिया चेस कर रही है बाद में बल्लेबाजी, हो सकता है मैं ऋषभ पंत की जगह टकर को ले जाऊं, क्योंकि मे बी इंडिया हो सकता है 120, 130 या 140 का टारगेट मिले, टॉप थ्री फोर ही ज्यादा रन कर जाए, है ना, और ऋषभ पंत के 10-15 ही रन बने, तो टक्कर के हो सकता है उस टाइम पे काम बन जाए, वहां पे उनका भी सिलेक्शन मैं कर सकता हूं। लेकिन कैप्टनसी मेरी डेफिनेटली बुमराह के साथ है, वाइस कैप्टनसी के खुले ऑप्शंस है, लेकिन मैं फिलहाल किंग कोहली को वाइस कैप्टन दे रहा हूं, जो इंडिया के आप कह सकते हो सुपरस्टार बैटर हैं। अगर आपको लगता है दोस्तों इस वीडियो के थ्रू आपको हेल्प हुई है तो जरूर वीडियो को लाइक करें, चैनल पे सब्सक्राइब करें और लिंक टेलीग्राम का मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया है, जहां फाइनल अपडेट, गेम चेंजर, यार इस मैच की जो पिच रिपोर्ट है ना बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी वहीं आएगी। एक चीज देख के चलना, सुनो सबकी करो दिल की, सब कुछ बताया वीडियो में, लेकिन चेंजेस जो होंगे टेलीग्राम पे बताऊंगा। अगली वीडियो में मिलता हूं, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में।